नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कर्क राशि वालों, परेशान क्यों? आखिर वो कौन सी बातें हैं जो आपको दिन रात खाए जाती है? आखिर उन तमाम परेशानियों से बाहर निकलने के रास्ते क्या होंगे? आज हम आपके साथ बहुत सारी बातें शेयर करेंगे। इसके पहले समझते हैं कर्क वालों के बारे में। देखिए, ये जो कर्क राशि होती है ना, जल तत्व की राशि है और इनका प्रतीक चिन्ह होता है केकड़ा। इसका मतलब चंचलता, शीतलता, भावुकता और संवेदनशीलता, जो चारों ही चीजें इनमें कूट कूट कर भरी होती है और यही बातें इनको सबसे अलग बनाती है। इनके व्यक्तित्व में ये खासियत होती है और जहां भी रहते हैं घर परिवार के तरह ही माहौल बना लेते हैं। इनका स्वभाव मिलनसार होता है, हर किसी को अपना दोस्त बना लेते हैं। यहाँ तक कि ऐसा कहा जाता है ज्योतिष में, कर्क वाले के जो दुश्मन होते हैं वो भी एक बार इनसे दुश्मनी करने के पहले ये सोचते हैं, आखिर इनसे दुश्मनी करे तो क्यों करें। अब आप समझ सकते हैं ये होते कैसे हैं। इन्हें अपनी जन्मभूमि से, मातृभूमि से बड़ा प्यार होता है। इनके अंदर कलात्मक और रचनात्मक दोनों ही गुण होते हैं और अपने परंपराओं से, अपने घर परिवार से लगाव रखने वाले होते हैं। माँ के करीबी होते हैं, थोड़े से भावुक होते हैं और कई बार तो मूडी भी होते हैं। बच्चों सी मासूमियत भी होती है, लेकिन होते हैं दरिया दिल। बस इनका सूझबूझ ही इनके व्यक्तित्व में, इनके स्वभाव में समाहित है, जो इनको हमेशा आगे भी रखता है। थोड़ी सी असुरक्षा की भावना होती है, इसीलिए ये अपनी मातृभूमि को नहीं छोड़ना चाहते, क्योंकि भावनात्मक सपोर्ट इनको चाहिए होता है, जो इन्हें इनके जीवन साथी या बच्चों से नहीं मिलता। और इनका क्रोध भी थोड़ा जल्दी आता है, बहुत जल्दी नाराज हो जाते हैं, लेकिन इनका व्यवहार थोड़ा सा क्षणिक होता है, यानी जितनी जल्दी ये क्रोध में आएंगे उतना ही जल्दी शांत हो जाते हैं, पर दिल से काम करते हैं और ये चीज़ें इनको और भी ज़्यादा खूबसूरती देता है। इनकी छवि हमेशा ही एकदम से क्लीन होती है। मिलनसार व्यक्तित्व के मालिक होने के कारण इनके साथ जो लोग काम करते हैं ना, वो बहुत जल्दी इनके साथ घुल मिल जाते हैं और एक अच्छा माहौल भी यहाँ पर बना लेते हैं। पर थोड़े से कभी-कभी कंजूस होते हैं, लेकिन दोस्तों का मजाक भी इन्हें मज़ा आता है सुनने में। लेकिन अगर हम इनके जीवन के अच्छी वाली चीज़ों के बारे में जानें, जैसे कि रोमांटिक, तो ये दिखने में आकर्षक होते हैं, भावुक होते हैं और करियर भी इनकी बहुत खूबसूरत होती है, पर प्यार करने वालों में से होते हैं क्योंकि हर किसी का आगे बढ़कर ख्याल रखना इनको आता है। थोड़े से तुनक मिजाजी होते हैं, जिनके कारण कभी-कभी रिश्तों में परेशानी आती है और शायद इनका जीवन साथी इन्हें कभी समझ ही नहीं पाता। तो ये है इनकी, अगर हम घर परिवार की बात करें तो इनकी खासियत और इनकी परेशानी के थोड़े से कारण। लेकिन आखिर वो कौन सी बातें हैं जो आपको ज़्यादा परेशान करती है और इन परेशानियों से बाहर निकलने के रास्ते क्या हैं? वो कौन सी बातें हैं जिनको अगर आप अमल करें तो आपके जीवन के हर दुख सुख में बदल जाएंगे। तो यही बातें आज हम आपके साथ साझा करेंगे। जो कर्क वाले होते हैं ना, इनके अंदर कल्पना, ज्ञान, दया, सौंदर्य कूट कूट कर भरा होता है और इमेजिनेशन के मालिक होते हैं। बारह राशि में सबसे ज़्यादा अगर कोई इमेजिनेशन कर सकता है, किसी भी चीज़ को बखूबी बेहतर तरीके से धरातल पर उतार सकता है, तो वो कर्क वाले होते हैं। बड़े ही ग्लैमरस भी होते हैं और ग्लैमर वाले फील्ड में अगर जाएं तो सफलता भी पा लेते हैं, क्योंकि ये खुद को प्रेजेंट करना जानते हैं, खुद को प्रेजेंट कर लेते हैं। थोड़ा सा इमोशनल होते हैं, लेकिन समस्या भावुक होना ही होता है। इनका वैवाहिक जीवन या लव लाइफ बहुत अच्छा नहीं होता, क्योंकि हर जगह इनको धोखा मिलता है। अब ये सबसे बड़ी समस्या है। क्यों होता है? क्योंकि ये बड़े ईमानदार होते हैं, हर रिश्ते को ईमानदारी से निभाते हैं और यही चीज़ें इनके लिए सजा बन जाती है, क्योंकि इनको छल कपट नहीं आता और इनके जीवन में हमेशा खालीपन रहता है, किसी न किसी में दोस्त ढूंढते रहते हैं। अब यहाँ चूंकि चंद्रमा मन का अधिपति है, चंद्रमा के अधिपति शिव हैं, इसलिए आपको शिव जी की उपासना तो हर हमेशा ही करनी चाहिए। नमः शिवाय का जप जितना ज़्यादा करेंगे उतने ही जल्दी आप इस मन स्थिति से बाहर आएंगे और आपके लिए एक सही रास्ता, यानी जब भी भटकाव होगा उससे एक सही रास्ते पर शिव जी की कृपा से आप आ जाएंगे और भटकने से भी बचे रहेंगे। तो ये तो आपके लिए कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको आपको आंखें बंद कर फॉलो करना चाहिए। तो अभी तक हम कर्क वालों को कुछ ऐसी जानकारियां दे रहे हैं जो आपके जीवन की बहुत सारे जो राह में रोड़े हैं उसको ठीक कर सकता है।
होते हैं दिल के साफ। अब हर रिश्ते को ईमानदारी से निभाते तो हैं, लेकिन हर कोई आपकी तरह ईमानदार नहीं होता। अब जब ये दुनिया ही बेईमान है, आप ईमानदारी से निभाकर क्या होगा? निभाना तो चाहिए, लेकिन आंख कान खुली रखें, ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा किसी पर ना करें, वरना आप कहीं खो से जाएंगे, आप टूट जाएंगे। और जब आप टूटेंगे तो आपको कोई संभालने वाला नहीं होगा। भले ही अभी आप सबका आगे बढ़कर केयर करते हैं, लेकिन आपके वक्त में कोई नहीं, इसलिए पहले से संभल के रहें। ज़रूरत से ज़्यादा किसी पर भरोसा करना, किसी की बातों में आकर कोई भी कुछ भी कर देना, ये सभी चीज़ें परेशानी में आपको फंसा देगा। लेकिन अब जानते हैं आपकी ताकत क्या है और आपकी कमजोरी क्या है, जिसको आप बेहतर करके अपने जीवन को बेहतर कर सकते हैं। कर्क वाले, देखिए आप बड़े ही कल्पनाशील होते हैं, बड़े ही इमेजिनेटिव और बड़े ही ईमानदार होते हैं। अब हर व्यक्ति की भावनाओं को समझते भी हैं और समझना चाहते भी हैं। और आप अगर कला वाले फील्ड में, संगीत यानी शुक्र वाले क्षेत्र जो होते हैं ना, साहित्य वाले क्षेत्र में अगर आप जाएं तो बहुत बड़ी सफलता पालेंगे, आप सफल हो जाएंगे। लेकिन कमजोरी क्या है? बहुत ज़्यादा इमोश-, इमोशनल होते हैं, सबसे बड़ी कमजोरी। और ये कमजोरी पर आपको काबू पाना ही होगा। बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं, लोगों की बातों में बहुत जल्दी आ जाते हैं। अगर कोई दो बातें तकलीफ की सुना दे तो ये हेल्प करने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। ये चीज़ें आपको बार-बार धोखा देता है। अब तो समझ जाइए क्या करें। एक तो नियमित रूप से हल्के पीले रंग का प्रयोग करें, लाइट येलो कलर के वस्त्र का, रुमाल का, जो भी आप कर सकते हैं जरूर करें। दूसरी बात, आपको प्रेम बड़ा जल्दी जल्दी होता है, भले ही आप धोखा खा लें। अब अक्सर चूंकि भावनात्मक राशि है कर्क राशि, इनको बहुत जल्दी जल्दी प्रेम होता है, हर जगह धोखा खाते हैं। अब प्रेम का निर्णय अक्सर आपके लिए गलत भी होता है, क्योंकि प्रेम में आमतौर पर सामने वाला आपको मूर्ख बनाता है। अगर आप चाहते हैं, हालांकि आप बहुत जल्दी भावनाओं में बह जाते हैं, अच्छी बातें दो बातें किसी ने कर ली, आप उसके ही बारे में अच्छा सोचते हैं, ये चीज़ें तो सही है, लेकिन संभव हो तो आपकी अगर कर्क राशि है तो आप लोगों को प्रेम के मामले में जल्दबाजी नहीं करना चाहिए, वरना बुरे फंसेंगे और बहुत ही ज़्यादा तड़पेंगे, बहुत ज़्यादा आपको परेशानी होगी संभलने में। ये चीज़ें आप जितना ज़्यादा जल्दी समझ लें उतना ही अच्छा है। जीवन की तमाम उतार चढ़ाव से भी बचिएगा और परेशानी भी आपको नहीं होगी। कर्क वालों, ज़रूरत से ज़्यादा भावुक होना सबसे बड़ी समस्या होती है। आप शिव जी के शरण में रहना होगा, आपको नमः शिवाय का जप करते रहना होगा और संभव हो तो सुबह शाम पूजा पाठ जरूरी नहीं है कि आप करें ही, हम आप पे प्रेशर नहीं डालेंगे, ये दिल से होता है, लेकिन शंख जरूर बजाइए तीन बार सुबह तीन बार शाम। इससे भी आपको ताकत मिलेगी, आपकी कमजोरी पर आपको विजय पाने में एक ताकत मिलेगी और आप सभी चीज़ों को बेहतर तरीके से कर पाएंगे। तो आपका हर तकलीफ, हर दुख सुख में बदल जाएगा। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।